अगर आपका खाता कोटक महिंद्रा बैंक में है तो बहुत ही ईजिली आप कोटक महिंद्रा बैंक का मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे आपको कोटक मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल करना है, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बिल्कुल शुरू से जानकारी देने वाला हूँ। इस मोबाइल बैंकिंग से आप क्या-क्या कर सकते हैं वो भी मैं इस वीडियो में बता देता हूं। जैसे कि आप अपने खाते का बैलेंस चेक कर सकते हैं, स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं या देख सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट देख सकते हैं और किसी भी व्यक्ति को पैसे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और भी सर्विसेज इसमें मिलते हैं, जैसे कि आपको अपने एटीएम कार्ड से रिलेटेड बहुत सारे सर्विसेज मिलते हैं, जैसे कि नया डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई करना हो या फिर अपने एटीएम कार्ड का पासवर्ड जो है पिन बदलना हो या फिर जो है कार्डलेस कैश विड्रॉल करना हो, इन सभी तरीके का काम आप कोटक मोबाइल बैंकिंग में कर सकते हैं। सो इस वीडियो में मैं आपको कैसे कोटक मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल किया जाता है कंप्लीट डिटेल्स में बताने वाला हूं। फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंशु और स्वागत करता हूं आपका Anshu Digital Classes में। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
Kotak mobile banking app को यूज करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से प्ले स्टोर खोलना है और यहाँ सर्च में कोटक महिंद्रा बैंक टाइप करके इंटर करना है। तो यहाँ पहला ही यहाँ लिंक आ जाएगा कोटक मोबाइल बैंकिंग app, इसको इंस्टॉल पे क्लिक करके इसे इंस्टॉल करना है। जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे, थोड़ा सा ये समय लगेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है, तो इंस्टॉल इसको हो जाने देते हैं। उसके बाद बताते हैं आपको क्या करना है। फाइनली आप देख सकते हैं ये ऐप जो है इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ पर ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये एप्लीकेशन इस तरीके से खुलेगा। यहाँ आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपसे अलाउ पूछा जाएगा, आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है इस तरीके से। और यहाँ पर जो है ये एप्लीकेशन इस तरीके से खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से समझना है। यहाँ पर लिखा हुआ है not a Kotak customer let's begin, और यहाँ लिखा हुआ है एग्जिस्टिंग कस्टमर लॉग इन। तो आपको यहाँ पर एग्जिस्टिंग कस्टमर लॉग इन वाले बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए बहुत ध्यान से yes send secure SMS now, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, सेंड सिक्योर एसएमएस now पे क्लिक करके अलाउ के बटन पे क्लिक करना है। देखिए बहुत ही ध्यान से समझिएगा, कंप्लीट जानकारी आपको देने वाला हूं कि कैसे इस एप्लीकेशन में आपको, देखिए यहाँ पे लिख दिया वेरिफिकेशन सक्सेसफुली। एक चीज का आपको ध्यान रखना है, जिस मोबाइल नंबर से आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है वही मोबाइल नंबर आपके मोबाइल फ़ोन में भी होना चाहिए। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहा है, आपका सीआरएन नंबर ऊपर लिखा होगा और यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन से आप कर सकते हैं, जैसे कि debit card, credit card, forex card. ऊपर लिखा है डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग। तो अभी तक तो आपने इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो आप अपना डेबिट कार्ड का नंबर जो 16 अंक का आपके कार्ड पे चार-चार अंक का अलग-अलग लिखा रहता है, 16 अंक, वो यहाँ पे टाइप करना है। एक्सपायरी डेट यहाँ से सेलेक्ट करना है क्लिक करके। उसके बाद आपको क्या करना है, सीवीवी नंबर टाइप करना है। अब सीवीवी नंबर क्या होता है, जो आपका एटीएम कार्ड है, जो डेबिट कार्ड, उसके पीछे ध्यान से देखेंगे ना तो तीन अंक का, तीन अंक का ही होगा। पीछे जो है आपके डेबिट कार्ड के पीछे लिखा रहता है तीन अंक का, वो आपका सीवीवी नंबर होता है, वो टाइप करना है। और कार्ड का पिन टाइप करना है। कार्ड का पिन कहने का मतलब अपने एटीएम कार्ड का पिन टाइप करके और उसके बाद आगे बढ़ना है। एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, मान के चलिए कई लोगों के पास एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, ठीक है, लेकिन उसका पिन नहीं बनाए हैं, उनको पता ही नहीं है कि उनका कार्ड का पिन क्या है। तो पिन कैसे बनाते हैं, घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से बिल्कुल बना सकते हैं। इसका वीडियो हम बना चुके हैं पहले, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, वहां से क्लिक करके आप डायरेक्टली उस वीडियो को देख सकते हैं। मात्र दो मिनट में आप अपने एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं, नया एटीएम कार्ड का पिन बना सकते हैं, या फिर पुराना भी एटीएम आपके पास है और अभी तक आपने पासवर्ड सेट नहीं किया है, या फिर आप पासवर्ड भूल गए हैं, तो बहुत ईजिली आप अपने पासवर्ड को जो है रीसेट कर सकते हैं। इस पर भी वीडियो मैंने बना दिया है। सारा चीज़ डालने के बाद यहाँ नीचे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करते ही आप बहुत ध्यान से देखेंगे यहाँ पर आ गया set M PIN. M PIN कहने का मतलब जब आप इस कोटक मोबाइल बैंकिंग ऐप को खोलेंगे तो आपसे छः अंक का एम पिन पूछेगा, वही पिन यहाँ पर ऊपर डालना है और नीचे कंफर्म में भी वही डालना है, यानी सिक्स डिजिट का आपको दोनों में आपको सेम पिन डाल देना है। उसके बाद आगे बढ़ना है। यहाँ आपको एम पिन डालते ही ऑटोमेटिक ये जो है आगे बढ़ जाएगा। यहाँ लैंग्वेज चूज करने के लिए आएगा और गॉट it पे आपको क्लिक करना है। यहाँ गॉट it पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका नाम लिखा होगा, सीआरएन नंबर, यहाँ पे फोटो डाल सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा फिंगरप्रिंट्स ऑथेंटिकेशन, यानी अगर आप अपना फिंगर लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं, या फिर यहाँ पे लिखा हुआ है do you want to enable finger authentication instant of M PIN to log in, तो यहाँ यस या नो कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर यस कर देंगे तो एम पिन की जगह फिंगरप्रिंट आ जाएगा। तो फिलहाल हम इसको नो कर देते हैं और यहाँ पर जो है स्किप करके ओके कर देते हैं। ओके वाले बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पर जो है एक और यहाँ पे पॉपअप आएगा, I accept पे क्लिक करना है। और फाइनली आप देख सकते हैं ये आपका जो है एप्लीकेशन जो है होम पेज आ गया, ये खुल गया एप्लीकेशन। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर आपका अकाउंट नंबर, यहाँ व्यू बैलेंस ऊपर लिखा हुआ है, आप देखिए यहाँ पे लिखा हुआ व्यू बैलेंस, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका बैलेंस बताएगा। यहाँ से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि अकाउंट ओवरव्यू, यहाँ स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, कार्डलेस ट्रांजैक्शन और भी बहुत सारा चीज़ यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं और इन सभी ऑप्शन का भी यूज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। इसको लॉग आउट करने के लिए कैसे लॉग आउट करते हैं वो भी बता देते हैं। इस एप्लीकेशन से अब लॉग आउट करने के लिए आपको यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करना है फर्स्ट में, और यहाँ पर नीचे देखिए लॉग आउट है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ ओके कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं, यहाँ फिर से ओके करेंगे। अब आप इस एप्लीकेशन से लॉग आउट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर फिर से एम पिन मांगने लगा। ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल फ़ोन में ऐप लिस्ट में आ जाएगा। मैं आपको फिर से ओपन करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर केवल आप एम पिन डाल करके अपना जो भी एम पिन सेट किए हैं खोलने के लिए, वो एम पिन डालेंगे तो ये लॉगिन हो जाएगा। ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर या फिर ऐप लिस्ट में आ जाएगा और जब चाहें आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन में दिए गए ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास भी ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स, आपके मन में कोई डाउट है, कंफ्यूजन है तो इससे रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।